कि नमस्ते गुरुजी जै गुरुजी महाराच जै गुरुजी सासंगर जी शुक्राना गुरुजी महाराच अमटिलिंगों सेवादार टीम आप सबका स्वाधत करती है आज एक बार फिर गुरुजी की ब्रैस संगर राशी मा माली आंटी जी उपस्तित हैं जो कि संगर करने के लिए आई हैं इससे पहले कि वो संगर शेयरिंग करें मैं होच से रिक्वेस्ट करूंगा जो कि हमें मिले हैं वह संदक को दिखाना चाहते हैं तो इस से रिलेटिद कुछ गुरुद संकर है जो कि वीडियो में हैं वह आपको दिखाएंगे ओवर्ट यू होस्ट प्लीज वीडियो दिखा सकते हैं आप जाए गुरुजी जाए गुरुजी देखिए कितना सुंदर माहौल है कितने प्यारे लोग हैं इतने प्यारे से जाए गुरुजी जाए गुरुजी देखिए कितना सुंदर माहौल है कितने प्यारे लोग हैं इतने प्यारे से देखिए कैसे बैठे हैं अहाँ अहाँ सुने सुदा खालो खाओ अराम से कितने थे रेहे हो सुदान इतना सुने सुन टॉजी कितने भालो गुरुजी जाए टो खा理, खामन को लि ciert मे above потреб अहाँ सुना Ο Хорошо ben इतने तॉजी गहाँारं ऑुरु कितने सुनत kalo कि दतने प्यारे सुन जाए डिजारं भालो हाँ, छतने में मिरु आख दो ऑने जै गुरुजी जै गुरुजी जै गुरुजी जिनके नाम पर यह आश्रम बना है यह देखिए, गुरु महाराज, जै गुरु जी, जै गुरु जी, आज इनकी तब्या ठीक नहीं है, यह लेटी हुई है, लेकिन गुरु महाराज मगल में चुपचाप से बैठे हैं, इतने प्यारे हैं, सच मुचु जै गुरु जी महाराज, कितना आदश, कितनी नेक विवर्स्ता है, गुरु जी महाराज के संगत में, इसा गुरु जी महाराज की किरपा है, मैं सेशन को आगे बढ़ाने के लिए गुरु जी की पुरानी संगत, बलाज संगत, देनिक शर्मा आदी जी से रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज, कैशन को आगे बढ़ाएं, जै गुरु जी जै गुरु जी, गुरु जी का नंतम अनंतम शुक्राना, बारं बार गुरु जी का शुक्राना, मैं अन्टी लिंगम परिवार दी तरफ तो, सेवादार दी तरफ तो, अज रश्मी अन्टी दा, बहुत बहुत तनवाज वेलकम होना दा, कि ओ अपनी गुरु जी जर्नी सानु दसनगे और सानु गुरु जी ब्लेस्ट संगत होन्दे होए सानु अपना सर्संग सुना के निहाल करनगे, असी बहुत बेचैनी नाल रश्मी अन्टी थोड़ा इंटजार कर रहे थी, कि इस प्लेट फारम ते हर संगता सर्संग सुनके कुछ ना कुछ सिखनू, कुछ ना कुछ सानु जवाब मिलने ने, पूरी संगत, पूरे सेवादार मल्टिलिंगल परिवार दे फ़ड़ा वेलकम कर दिये, और मैं पंजाब तो भिलोंग कर दिया, मैं 1995 जी गुरु जी न कुले बलाना, जित्ते भी बलांदे सी, कैसी पज्य जानदे सी, साधे पैर उना दिना दे भीच जमीन ते नहीं लगदे सी, कि साधे गुरु माहराज ने बुला लिया, आज मैं थोडे समने बैठी है, गुरु जी ने एक लाइव लाइव को मैंनो दती सी, सब दे समने किय जासी चुंती साल दी उमर दे विच्च, कि शर्मा अंटी ने तुर्जन है, और मैं अपनी उमर दे के जा रहे हैं, तो गुरु माहराज दे के होए शबद ओना दे हुंदे लाइव, उन्यस उन्य दे नमे दे विच्च, शर्मा अंटी थोड़े विच्च और रश्मी अंगत ही ब्लेस्ट हो रही है, क्योंकि गुरु माहराज साक्षात गद्दी देते बैठे होए ने, असी हुन भी अथे बैठे देख रहे हैं कि माहराज साक्षात साननों सुन रहेने, देख रहेने, साधियां अच्छियां चिज्जानों सुन देने, साधियां माडियां ग नहीं मनंदे जिवर गुरु जी नो असी संभ नहीं प्ए और संभाइज आई ते बहुत देर हो जन्दी है एक गुरु महाराज नों जद सी आथ जोड़के नमस्ते करदेशी जर्जै करदेशी ते गुरु जी सीकित दान्दें किस आनुमी ओ दुन्नों आथ जोड़के ओध के जोब दन् zestी जै गुर जी रश्वी अंटी nem ndi अपना सर्संग शिर कर सरो कि रश्मी ऑंटी जा जै गुरु गुर्जी जै गुरु जै वेल्कम बहुत बहुत शुक्राना थ्वढ March प्लेटफॉरम ते और वासन अंकल दा बहुत शुक्राना कि जो सान्य इस प्लेटफॉरम ते खड़े करके सारी संगत नू नहाल कर देने जैगुरु जी बहुत बहुत अन्वाद वासन अंकल तो अड़ा वी कि तुसी फेर प्लेट फोरम से बुला के फिर सेवा देती, जै गुरु जी आटी अपना सस्तंग शुरू करो जै गुरु जी आटी जय गुरुजी आपने इतनी मीठी और इतनी प्यारी बाते की हैं सचमुच हम सब धन्य हो गए है आज सबसे पहले तो सुरेश अंकल आपके दुख हम सब का दुख है इश्वर से प्रातना करती हूँ कि आपको शक्ति दे वीना आंटिक जी गुरुजी के चर्नों में हैं और हम सब की आखरी मंजिल भी गुरुजी के चर्नों में ही है अंकल आंटी से कभी मुलाकात तो नह हो सकी पर आपने बताया कि वो मेरे ससंग उन्हें बहुत अच्छे लगते थे और भी संगत्य जिनके वो ससंग अक्सर सुना करती थी यह हमारे लिए बहुत ही सवभागय की बात है हम भले ना मिले हो पर यह ससंग के भाने एक दूसरे से जुड़े रहे थे तो इस तरह मैं विना आंटी को याद करते हुए यह चाशब कह रही थी शुक्रिया अंकल बह कोटी कोटी प्रणाम और गुरुजी की प्यारी संगत को प्यार भरा नमस्कार कहां से लाओं वो शब्द जो तेरा गुंगान कर सके कहां से लाओं वो वाणी जो तेरी महिमा का बखान कर सके सचमुझ गुरुजी आप ही मुझे शक्ति दीजिए आप ही मुझे भक्ति दीजिए ताकि मैं जो कहना चाह रही हूँ और मेरे मन में जो भाव आ रहे हैं उन्हें आप तक पहुँचा सकूँ कहते हैं कि भगवान और कुछ नहीं देखते बस आपका भाव पहचार लेते हैं आपका मन उनके प्रति कितना डूबा है उनकी गहराई उसकी गहराई वो जान लेते हैं उनके प्रति आपका जो प्यार है वो आपकी आँखों से जो आसु छलगते हैं उसका मुल्ले वो जानते हैं इसलिए गुरुजी से प्राथना है कि वो जो चाहे जैसा चाहे मैं वही कहूँ कोई शिष्षि गुरु चर्नों में जब शीष छुकाता है परमात्मा खुद आकर उसे गले से लगाता है कोई भाव भरे शब्दों से जब गुरु को रिज्धाता है परमात्मा खुद आकर आशीष लुटाता है सचमुच गुरुदेव जब से हमारे जीवन में आये हैं हम सब की तो जिन्दगी ही बदल गई है हम सब कुछ खोज रहे थे लेकिन क्या ये हमें खुद को ही पता नहीं था जिसे जो ठीक लग रहा था वो कर रहा था लेकिन गुरुदेव ने हमें कैसे अपने पास बुलाया कैसे हम सब गुरुजी की चन्नों तक पहुँचे सबका अपना अपना एक्सपिरियंस है गुरुजी की कृपा दिश्टी हम पर पड़ी हमारे कल्यान का खयाल उनके मन में आया और हम किसी न किसी बहाने से उनके पास पहुँच गए और यूं लगा कि जिन्दगी जीने का मकसद मिल गया है गुरुबानी में कहा है अमरित नाम तेरा सोई गावे जो साहित तेरे मन भावे इश्वर का अमरित नाम भी हम तभी ले सकते हैं जब हम पर उसकी कृपा हो उसकी दया उसकी करुना हो वरना तो हम सब अपनी जिन्दगी में उलजे रहते हैं अपनी कामों में व्यस्त रहते हैं जब समय मिलता है तो इश्वर को याद कर लेते हैं लेकिन गुरुजी कहते थे कि जैसे सास लेते हो जैसे सांस आती जाती है वैसे ही मुझे याद किया करो एक सांस भी खाली न जाए एक पल के लिए भी हम गुरुजी को ना भूले गुरुजी के लिए वो संगत बहुत विशेश है जो हर पल हर ख्षन हर लम्हा उन्हें याद करती है गुरु जी का नाम लेती है गुरु जी का शुक्राना करती है एक पल के लिए सोचिए अगर गुरु जी हमारी जिन्दगी में ना होते तो हमारी जिन्दगी कैसी होती हम सोच भी नहीं सकते ऐसा गुरु आपको कहां मिलेंगे जो कहते हैं तुसी मैंनों याद करो ता मैं थो आड़े कम करांगा सच मुच हम बहुत सवभाग्यशाली हैं जिन्दगी की दोर गुरु जी के हाथ में है सौप दिया इस जीवन का सब भार तुम्हारे हाथों में है जीत तुम्हारे हाथों में और हार तुम्हारे हाथों में सचमु संगर जी हर जीवन में गुरु जी हमारे साथ थे साथ हैं और साथ रहेंगे इतना विश्वास गुरु जी ने हमें दे दिया है हम सब इसी विश्वास के सहारे जिएंगे और इसी विश्वास के सहारे अपनी जिन्दगी को और सुन्दर बनाएंगे मैं आपको अपना एक सक्षन सुनाती हूँ एक दिन में गुरू जी के चन्नों में बैठी थी और गुरू जी की सेवा कर रही थी तो मुझे गुरु जी ने कहा, तेरे का अर्च बहुत गनेश रखे हो यागे, सार्या नो इकठा करके एक टोकरी चिपा के मंदिर ची जाके रख दे, मैं एकदम हैराम थी, कि गुरु जी क्यों कैसे पता चला कि मुझे गनेश जी की सुंदर-सुंदर मूर्तिया इकठा करने का शौक है, गुरु जी तो कभी मेरे घर नहीं आये, फिर मैंने सोचा, गुरु जी तो परमात्मा है, वो तो अंतर्यामी है, उनसे क्या छिपा है, हम अपने आपको कितना भी अकलमन समझ ले, पर गुरु जी के सामने तो शुन्य है, वो हमारी असलियत जानते हैं, संगर जी, हम 11 साल बॉंबे में रहें, हर साल गनेश जी की पूजा करना, और जहां भी मुझे गनेश जी की कोई मूर्ती अच्छी लगती थी, मैं उसे खरीद लेती थी, और लाके अपने घर में सजा देती थी, इस तरह मेरे पास बहुत सारे गंपती थे, मैंने गुरु जी, मैं सारे गनेश जी बाट दो, इस पर गुरु जी बोले, नहीं, तु वंडरने नहीं, चुक चाप मंदिर चे जाकर रखके आई, जी नू जो अच्छा लगेगा लेलेगा, और बहुत खुश होएगा, तेर नू दौावा देगा, मैंने हाथ जोड कर कहा, गुरु जी आपने जैसा कहा है, मैं वैसा ही करूंगी, अगले दिन मैंने टोकरी में सारे गनपती डाले, और घर के पास ही मंदिर था, वहां ले गई, और पीपल के पेड के नीचे रख दिये, और वापस घर आ गई, इस तरह गुरु जी ने हमें समझा दिया, कि गणेश जी का स्था मंदिर में हैं, ना कि लोगों के घरों में, फर्शों पर या सजावट कर तरह, गुरु जी की हर बात का मतलब बहुत गहरा है, बस हमें कोशिश करनी चाहिए, उसे समझ कर अपने जीवन में उतारें, संगत जी, जीवन में जब भी कोई परिशानी आती है, हम घबरा जाते हैं, हमें समझ नहीं आता, कि हम क्या करें, उस समय अपने इश्वर पर विश्वास रखकर, आप जो कर सकते हैं, करें, हाथ में हाथ रखकर ना बैठें, बस गुरु जी को याद करिए, बस एक बात याद रखे, जो हो रहा है, जैसा हो रहा है, वो गुरु जी की इच्छा से ही हो रहा है, आज अगर परिशानी के बादल चाय हुए हैं, और आपको कुछ समझ नहीं आ रहा, लेकिन कैसे ये बादल हट जाएंगे, और आप सब कुछ साफ साफ दिखाई देने लग जाए, गुरु जी हमेशा कहते थे चंगे बंदे बनो, ता दूजे अनुवी खुशियां बंडो, आपने ये देखा होगा, गुरु जी के साथ खुशी बाटने से हमारी खुशी दुगनी हो जाती है, चंगे बंदे बनो, यू तो ये तीन लवज है, लेकिन इसमें क हैं, सबसे पहले इस बात का खयाल रखना चाहिए, कि हमारे कारण किसी को कोई दुख न हो, किसी को किसी तरह का दुख न पहुँचे, अपनी हैसियत के अनुसार किसी का जितना भी भला कर सके करे, किसी के लिए कुछ और ना सही, तो उसके चेहरे पर मुस्कान और हसी तो गुरुजी ने किस तरह हम सब को खुशियां बाटी हैं, ये हम सब को पता है. बस जेस तरह गुरुजी ने हम सब के मुर्जाय चेहरे पर हसी या मुश्कान लादी है, हमें भी चाहिए, कि हम भी कोशिश करे, इस तनसार को सुन्दर बनाए, जिससे जो भी हो सकता है, करे. याद प्रहे कि जैसा गुरु जी चाहते हैं वैसा ही करें, सिर्फ इन्हों इन्सानों में ही नहीं, इस संसार में इश्वर्क दौरा बनाई, हर चीज को प्यार दें और प्यार बाटें कुरु जी हमेशा कहते थे कि जब हम मंदिर के बाहर जूते उतारते हैं, उसके साथ ही हमें अपनी समझ अपनी अकल भी बाहर छोड़ कर आनी चाहिए, हम सब खुद को बहुत समझदार समझते हैं, बहुत ज्यादा समार्ट समकते हैं, पर ये भूल जाते हैं कि हम कहां जा रहे हैं, किसके सामने जा रहे हैं, वो सारी दुनिया का रखवाला है, पालन हार है, जो सब कुछ जानता है, उससे कुछ भी छुपा नहीं, गुरु जी खुद कहते थे, जैसे एरपोर्ट पे हमार सूटकेस में क्या है, सब कुछ साफ साफ पता चल जाता है, उसी तरह गुरु जी के सामने जब हम जाते हैं, तो हमारा एक्स रे गुरु जी निकाल लेते हैं, उन्हें सब पता चल जाता है, हमारी सारी फाइले उनके सामने खुल जाती हैं, इस बात का प्रूफ संगत के को उसका सथसंग सुनाती हुं आप सबने पहले भी वी सुना होगा लेकि सथंग तो सथंग है जैक जितनी भार भी सुने उसी प्रेम भाव से सुने और उससे सुनने वाले का और सुनाने वाले का दोनों का कल्यान होता है मधू और मैं गुरुजी के पास गए तो फिर्स टाइंग गई थी मधू तो मैंने उससे समझा दिया था कि गुरुजी के पास जाकर बस प्रनाम करके चुपचाप से बैठ जाना, कुछ कहना मत, ने ले कहा ठीक है, हो गई, माथा माथा टेका, और चुपचाप से बैठ गई, मैंने कहा गुरुजी यह मेरी सेली है, मदू, गुरुजी जी कहने हैं थोड़ी दिर रुखके, कहने हाँ, चंगी आंटी है, मैंने गुरू जी ने मुझे अपने पास बुलाया और सेवा के लिए कहा मैं गुरु के चरह दबाने लग गई है कि तोड़ी दिर बात गुरु जी मादू को बुलाया मुक्वी गुरु जी के पास आके बैठके गुरु जू से कहा तेरे कर्चे 24 तैचियां है गिया पता नहीं गुरुजी जाके गिन लई कल ते अच्छा जी तेरे कर्चे क्रीम कलर दे परदे लगे हो या ते हां जी गुरुजी फिर कहते हैं अच्छा जद कड़ी बनानी या रसोईची खड़ी होके एक कटोरी पारके खा लेनी या वो मेरी तरफ देख रही है मुझे तु मालूम नहीं इन सब बातों का कहती हां जी गुरुजी तेनु न नवे नोटा दिया गड़ियां कपड़े आच लुको लुको के रखन दी बड़ी आदत है कहती हां जी गुरुजी मैं तो एकदम हैरान थी और वो भी हैरान परें गुरुजी ने सब कुछ उसका बता दिया एक्सरे निकाल दिया जब हम लोग को लंगर के बाद आग्या मिली जाने की तो मतु कहती रश्री मा गुरुजी ने तो मेरे एक्सरे निकाल लिया मैंने का हां गुरुजी ऐसे ही हैं उन्हें सब पता है कौन क्या कैसे उन्हें कुछ बताने की जरूरत नहीं है तो देखा आपने गुरुजी ने पहली बार में ही सब कुछ बता दिया उनसे भला हम क्या छुपा सकते हैं उनके सामने हर चीज आईने की तरह साफ है अगर हम अपने आईने यानि अपने मन की बाते कहेंगे तो उस पर ना जाने कितने जन्मों की धूल जमी हुई है और हम उस धूल को उतारने के बदले और चड़ाते रहते हैं इसलिए अपने मन रुपी आईने को कभी साफ साफ देख नहीं पाते हम अपने कपड़े गंदे तो करते हैं लेकिन साबूं से धोकर साफ कर लेते हैं पर अपने मन की मैल को साफ करने के लिए यानि अपने मन को निर्मल करने के लिए हमें सद्गुरु की शरण में जाना ही प हम सब में हॉमे या इगो तो फूट फूट कर भरी हुई है ये कि वज गुरु का संग पाकर ही उसके करीब जाकर ही दूर होगी एक बार गुरुजी के चन्नों की सेवा कर रही थी बिल्ला भी वहीं गुरुजी के पास बैठे थे गुरुजी मुझसे कहते हैं देख एथे कि सिद्धा सिद्धा बनके बैठा हैगा एदि दफ्तर जाओ तो लोका नों कंटा कंटा बठा के रखदा है बड़ा इंतजार करवांदा हैगा मैं एदि हॉमे कड रहा है सचमुच संगत जी हमें अपने जीवन में हॉमे से जितना दूर रहा जा सके रहना चाहिए ये एकद और एक दिन हम ऐसा करने में जरूर सफल भी होंगे आए गुरू जी को याद करते हुए कुछ और प्रेम की प्यार की और गुरू के असीम स्ने की जो वो हम सब पर लुटाते हैं और लुटा रहे हैं उन पलो को याद करते हैं जब हम सब ने महसूस किया है कई बार ऐसा खुले नहीं समाते आप और धन्य हो जाते हैं आप सब को सदसंग आप सब के सनसासं तो रोज सुनती हूं और गुरू जी के प्यार को महसつ करती हूं तो सच कहती हूं आंखें भर आती हैं और दिल कहता है तुप्यार का सागर है तेरी एक भून के प्यासे हम, लोटा जो दिया तुने, चले जाएंगे जहां से हम, गुरुजी के दर्वार में गुरुजी ने कभी किसी को खाली नहीं लोटाया, जो भी एक बार आ गया, जोलियां भर के ले गया, बस हमें एक बात याद रखनी चाहिए, कि हमें वैसा बनना है, जैसा गुरुजी चाहते हैं, हमारे अंदर जो भी कमी है, वो हम से बहतर कौन जान सकता है, बस उसे दूर करने की कोशिश करें, मैं हर रोज गुरुजी के सामने बैठती हूँ, तो हाथ जोड़ कर, सर जुका कर, यही प्रात्ना करती हूँ, कि गुरुजी, मुझे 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 कुछ नहीं आता, मुझे कुछ नहीं आता, मुझे आप जैसा चाहते हैं, वैसा बना लीजिएगा, और मुझे याद है, एक बार गुरुजी ने कहा था, फ़ाड़ी स्लेटा ता परिया होया है गया, एचकी लिखा, उसी लोकी ता आंदे हो, ता परे हो यांदे हो, सच्छु संगत जी, जब तक हम अपनी सलेट साफ नहीं करेंगे, तो गुरुजी कैसे उस पे अपनी ब्ल साफ करनी है, क्योंकि हम लोग तो ना जाने क्या-क्या लिखकर बैठ जाते हैं, पता ही नहीं चलता, गुरु की महिमा, गुरु का गुनगान, गुरु की अपार क्रिपा, गुरु का सागर से भी गहरा प्यार, ये जब देखती हूं, सोचती हूं, तो आँखे छलकने लग सद्गुरु प्रणाम बार-बार, होटों पे हो आपका ही नाम बार-बार, चर्नों में हो मन सदा, चरन हो मन्जिल सदा, ये दया और भक्ती का ही दान बार-बार, ये मिरे सद्गुरु प्रणाम बार-बार, सोय जक्को फिर जगाने,ाय हो गुरुवर सदा, भक्ति में मन को लगाना, नात बार-बार बार-बार हो जनम,हर जनम में आप और हम, यूही हमको देना आप ज्यान बार-बार ये मेरे सद्गुरु प्रणाम बार-बार इस दुनिया के जो रिष्टे है और जो नाते हैं उनमें चाहे अपने हो या बेगाने हो अपने हो या पराइ हो ये रिष्टे नाते भले ही छूट जाएं लेकिन जो मेरा गुरुजी से साथ जो संभन्ध है वो जो नाता है उसमें कभी कोई फरक ना आए वो इतना मजबूत हो कि जीवन के अंतिम सांस तक चले और हर जनम में हमें गुरुजी ही संभाले संगत जी आपके साथ एक और सस्टंग शेयर करती हूँ मेरे अंकल की मीटिंग थी नेपाल में उन दिनों सावन का महीना था ये कहने लगे कि ऐसे प्रोग्राम बनाता हूँ कि सोमवार को तुम पशुपति नात के मदर्शन कर सको मेरी तुम मीटिंग होगी पर तुम जुरूर जाना हम संडे के उपोर नेपाल पहुँच गए और मंडे सुभा ये तो अपनी मीटिंग में चले गए और मुझे दो इंस्पेक्टर के साथ इन मंदिर जाने को कहा हम लोग जब मंदिर पहुँचे तो इतनी भीर थी इतनी भीर थी कि मैं बता नहीं सकती उपर से बारिश हो भी हो रही थी लेकिन मुझे चारो तरफ का वातवरन में श्रद्धा भाव प्यार और अपने इश्वर के प्रती अटूट प्रेम देखने को मिला हम भी प्रसाथ की टोक्री लेकर उस आगे बढ़े इंस्पेक्टर साथ तो इसलिए जादा तकलिफ नहीं हुई उन्होंने किसी तरह प्रसाथ की टोक्री पंडी जी को दी मैंने हाथ जोड कर बहुत ही शद्धा भाव से प्रणाम किया और कहा कि हे भुले नात मैं धन्य हो गई आपके दर्शन पा कर बस अपनी क्रिपाजिष्टी पे सब पे बन कर दी और अम घर वापस जाने के लिए चार-पांस सीडियां थी उत्रे सीडियां उतरने के बाद मैंने सोचा उपर तो इतनी भीड थी माथा नहीं टेक पाई इन सीडियों पर ही अपना माथा टेक के इश्वर को प्रणाम कर लेती हूं उन्हें धन्यवाद दे देती हूं सीडियां उतरने के बाद मैंने देखा सीडिय पर तो खाली कीचड है लेकिन अगले पर मैंने सोचा ये कीचड नहीं मेरे लिए तो ये चंदन है मैंने अच्छी तरह से देखा वहां सिर्फ कीचड ही था मैंने मन में भोले नात को याद किया और सीडियों पर माथा टेका जैसे ही उठी तो इंस्पेक्टर ने कहा मैम आपके माथे पे तु बेल पत्र चिपका होगा है। मैं इतनी खुश हो गई और सोचने लगी ये मेरे गुरुदेव का प्रसाद है और वो बेल पत्र मैंने अपने माथे पर लगा रहने दिया। और मन ही मन ना जाने कितनी बार गुरुजी को याद किया, उनकी कृपा, उनकी करुणा को मन ही मन धन्यवाद दिया। शाम तक वो बेल पत्र मेरे माथे पर चिपके रहे। मैंने भी नहीं उता रहे। शाम को जब ये मीटीन करके वापस लोटे तो कहने लगे दर्शन हो गए। मैंने का हाँ इश्वर की क्रिपाजे रही और बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छे दर्शन हुए। फिर इन्होंने पूछा ये माथे पर कि तो बेल पत्र क्यों लगाया चिपकाय हुआ है। मैंने इनको सारी बाते बताई। तो ये भी हैरान हो गए। देखिए संगत जी गुरु कहां और किसके साथ नहीं है। हर संगत को वो अपने होने का एहसास करा देते हैं। बस महसूस करने की देरी है और आप गुरु जी को अपने अंग संग महसूस करेंगे। या मैं कहूंगी प्यार के पल जो हमें गुरु जी से मिले उसका एहसास ही काफी है। बाकी जिन्दगी शुक्राने में निकल जाए यही अर्दास काफी है। ऐसा ही एहसास एक बार और हुआ था जब हम रामेश्वरम गए थे। वहां भी जब हम भोले नात के दर्शन के लिए गए तो पूजा करने के बाद वहां एक काला पत्थर था। उसके बाद अंदर शिवलिंग था। मैंने हाथ जोड़े प्रणाम किया। फिर उस पत्थर पर अपना माथा टेका और इश्वर को मनही मन धन्यवाद दिख किया। मेरा रोम रोम यही से यही आवाद आ रही थी। जै हो भोले नात, जै हो प्रभू, सबसे जगत में उंचा है तू। बस यही लाइने अपने मन में गा रही थी। जैसे ही प्रणाम करके मैं उठी, तो आप विश्वास कीजिए मेरे माथे पर फिर वही भोले नात का प्रसाद बेल पत्र जिपका हुआ था। दुबारा फिर वही भगवान का प्रसाद आशिरवाद पाकर मैं धन्य हो गई और ना जाने कितनी बार शुक्राना किया। किसी बात की चिंता मत करो। यहां मैं एक सस्थन आपसे शेयर करती हूँ। जब मेरे अंकल की डैथ हुई तो मेरे बेटे ने MBA का एक्जाम दिया था। उसके बाद उसे नौकरी ढूनी थी। उसने मुझसे कहा ममा पता नहीं कहा नौकरी मिलेगी, आप अकेले कैसे रहोग मैंने उसे कहा बेटा चिंता मत करो। गुरुजी है ना वो जो करेंगे अच्छा करेंगे। विश्वास कीजिए गुरुजी ने उसकी नौकरी फरीदाबाद में HDFC बैंक में लगवा दी। मेरे बेटे का फोन आया और मैंने उसे उसने मुझे ये खुशकबरी दी। मैंन जिनीर तो कितनी अच्छी जगा तेरी नौकरी लगवा दी है। वो कहने लगा हां ममा लेकिन आपने खाली मुझे बधाई दी। कुछ कहा नहीं। मैं क्या कहती। जब से गुरुजी के चर्नों में जगा मिली है। उनकी आशिरवात से उनकी कृपा से ये मन संभाव हो ग एक बात तो समझ ली है, जो हो रहा है वो गुरुजी की मर्जी से हो रहा है। फिर घबराना कैसा। बस अपने विश्वास को कभी डगमगाने मत दीजिए। ये विश्वास ही तो है जो हमें ताकत और हिम्मत देता है। किसी वी स्थिति में हो वो हमें संभा लेता है, हमे तूटने नहीं देता यहां कुछ लाइने गुरुजी के लिए कहती हो नाम इश्वर का जो दिल से लिया करते हैं उन्हीं भगतों को प्रभू प्यार किया करते हैं पाप धर्ती पे अधिक जब कभी बढ़ने बढ़ते देखा दुख भगतों पे अधिक जब कभी पढ़ते देखा लेके अवतार सारे दुख हर लिया करते हैं उन्हीं भगतों से प्रभू प्यार किया करते हैं नाम भगवान का जो दिल से लिया करते हैं गुरुजी ने भी हम सब भक्तों का कल्यान करने के लिए अफ़तार लिया और ऐसी ऐसे लिलाएं की कि हम सब धन्य हो गए मुझे 1998 में गुरुजी के दर्शन हुए उस वक्त लगता था कोई महापुरुश हैं कोई गुरु हैं जिनके पास बहुत सी शक्तियां हैं जिससे वो सब का कल्यान करते हैं और धीरे धीरे आखों के सामने से जो परदा था वो हटा और ये महसूस हुआ कि गुरुजी साक्ष इश्वर हैं भुले नात हैं जो नित्य नहीं नीलाइक दिखा रहे हैं यहां मुझे एक बात यार आ रही है उस दिन लंगर के बाद गुरुजी अपनी गद्दी पर नहीं बैठे थे जमीन पर जहां हम सब बैठते हैं वहां बैठे थे और सारी संगत उनके पास ही बैठी थी इतने में एक संगत आई और सीधे जाकर गद्दी को गुरुजी जहां गुरुजी बैठते थे प्रणाम करा यह देख गुरुजी कहने लगे रब बैठे बैठा हैगा तो एक गद्दी नों मत्था टेगदा हैगा सारी संगत मुस्कुराने लगे सच्मुच गुरुजी खुद कहते थे मैं पैठिकल गुरु हैगा सच्मुच संगर जी गुरुजी की क्रिफा से इतने ससंग सुने हैं ऐसे ऐसे ससंग सुने हैं कि गुरुजी के चल्नों में यह दिल बिच्छा देने को दिल करता है उन पे वारी जाने को दिल करता है ऐसी अवस्था हो जाती है कि क्या कहूं क्या ना कहूं कुछ समझ ही नहीं आता बस हाथ जोड के आखे बंद करके गुरुजी को यार करती हूं और उनका शुक्राना करती हूं मुझे जब एक दिन मैं गुरुजी के पास गई तो गुरुजी के पास ही जो कैबिनेट था उस पर बैठे हुए तो मैंने जाके गुरुजी को प्रणाम किया हाथ जुड़े गुरुजी करें अपना सत्संग ना सारा लिख के लेके आए कि कॉपी छिए अच्छी गुरुजी चंगा लिखी सोना लिखी मैंने का हां जी गुरुजी की आग्या थी घर गई एक हफता था अगले थस्जे को जाना था गुरुजी के पास अपने वाप सुद बैठके जो मन में आया जैसी भावनाय आई वो सब लिख दिया और नेक्स थर्जे जब गई कागस मैंने गोल करके हाथ में पकड़ा हुआ था तो गुरुजी के ले आई हैं मैं का हां जी गुरुजी आप पे लिख्या हैगा या अंकल को लो लिखो आय है जाएगा मैंने का नहीं गुरुजी खुद ही लिखा है अंकल को क्या पता है तो गुरुजी खुश हो गया और मेरे हाथ से वह कागस दे लिया ला वो आइफ अब डिविनी जी में वो मेरा सत्संग भी है आप सब के भी बहुत से प्यारे और सुन्दर सुन्दर सत्संग है रोज पढ़ती हूं जब पूजा करती हूं तो उन सत्संगों को पढ़के धन्ने हो जाती हूं जीवन एक अफसर है और संभावना है मुझे तो लगता है कि अनेक संभावनाओं का नाम ही जीवन है हम हमेशा सुनते हैं कि जीवन कुछ करने के लिए मिला है कुछ करने के लिए मिला है लेकिन क्या करने के लिए मिला है यह सब तक समझ नहीं आता जब आप जब तक आप तुझी के पास नहीं बैठते वह आपको रस्ता दिखाते हैं और आप धीरे धीरे उस रस्ते पर चलने लगते हैं हर जीवन में गुरु नहीं मिलता यह जीवन में घटने वाली साधारन घटना नहीं है इससे श्रेश्ट और कोई उपलब्दी हो ही नहीं सकती तभी गुरु पूरा पाया गुरु से जीवन में प्रकाश होता है आपका कल्यान करने के लिए गुरु जी की कृपा दिख्टी चाहिए गुरु की कृपा दिख्टी आप पर पड़े उसके लिए जिरूरी है आप में भी कोई बात होनी चाहिए कबीर दास कहते हैं तीरत नहाय एक फल सं सद्गुरु मिले अनन्त फल कहे कबीर विचार जब सद्गुरु मिलता है तो अनन्त फल प्राप्त होते हैं इस स्ष्टी में यदि कोई एक वस्तू जो अनन्त है जिसका कभी अन्त नहीं होता वो है प्रेम और उसी अनन्त का एक बीज आपके अंदर भी है आप चाहें कितने भी मैले कुछ अले हो जाएं प्रभु से मिलने के ख्रमता आप में है जैसे ही गुरु की दिश्टी आप पर पढ़ती है वह अंकुर आपके भीतर फूटता है अंकुरित होता है एक संथ के आभा मंडल में रहने से मात्र से आपके भीतर जो बीज है वो पोशित हो जाता है गुरु जी जब जीवन में आता है तो हम गुरु मैं हो जाते हैं आप सब के साथ एक सत्संग और शेयर करती हूं एक बार मैं बड़े मंदिर गेंती वहां मुझे सत्संग सुनाने का आधेश हुआ मैंने अपना ससंग सुनाया उसके बाद लगगर करके मैं वापस लोटी जूते हम उस वक्त में गेट के पास ही उतार के थे मैं अपने जोड़े ले रही थी कि एक बीस या बाईस साल की लड़की मेरे पास आई और कहने लगी आंटी मुझे आप से कुछ पूछना है मैंने कहा नहीं क्या हुआ उसने मुझे से कहा कि कल मेरी फ्लाइट है और मुझे बॉस्टन जाना है और मैं पहली बार जा रही हूँ और अकेली जा रही हूँ इसलिए बहुत घबरहत हो रही है आज इसलिए गुरुजी के पास आई थी लेकिन मंदिर से बाहर आते ही मुझे फोन आया कि एरपोर्ट पे मिसिस मली आपको लेने आएंगी और फोन कट गया सथसंग करने के लिए जब आपका नाम अनाउंस हुआ तो मुझे लगा शायद आपका कोई रिष्टेदार रहता होगा इसलिए मैं भागी भागी आपके पास आई हूँ मैंने उससे कहा देखो गुरुजी ने तुमें जवाब दे दिया है कि घबराने की कोई बात नहीं वो मिसिस मली के रूप में गुरुजी खुद आएंगे तुमें कोई तकलीफ ने होगी घबराओ मत विश्वास रखो बस इस तरह कि छोटी छोटी बातों से गुरुजी हमें बताते हैं कि वो कहा नहीं है हर जगा एक एक कन में है वो अंतर्यामी है वो परमेश्वर है और उन्ही का नूर चारो तरफ फैला हुआ है सच्मुष संगत जी ये अटल सत्य है कि गुरु के बिना रह ना पावे कोई दाता के बिना रह ना पावे कोई आज तक जिसको भी सच्ची रह मिली है जीवन में उसे अपने गुरुदेव से ही मिली है सच्चे गुरु के बिना सच्ची रह मिल पाना संभव नहीं है गुरुदेव ही बताते हैं कि जीवन के अस्ती रह क्या है जीवन को कैसे समझा जाए कैसे जिया जाए इसे किस रूप में देखा जाए और कैसे सराहा जाए? कैसे ये समझा जाए कि मानव जीवन एक उपहार है और वो भी सर्वोत्तम उपहार है? इन बातों की समझ हमें गुरू से प्राप्त होती है. अटा, ये बात स्वधा स्पर्ष्ठ हो जाती है कि सद्गुरू की मदद की बिना किसी को भी जीवन की सच्च आप ञीं सकती है। गुरू ज्यान के अभाव में मनुश्य की स्तिति वैसी ही होती है, जैसे कस्तोरी की खोड़ में बंभतकते हुए हिरनकी होती है। गुरू के ज्यान का प्रकाष जीवन में आता है तब अंधेरा घठता है, ब्रहम हटता है, और वास्तिविक वस्तू सपष्ठ हो जाती है। मनुष्य जब गुरू की शरण स्विकार करता है, तब उसके जीवन में ये सुंदर परिवर्तन घटित होता है। उसको फिर इधर उधर ठोकर खाने की जुरत नहीं पड़ती व्याट भटकना नहीं पड़ता मानल जीवन का तदुप्यों करके उसका लाग वही व्यक्ति उठा प्राप्ट कर सकता है जिसने गुरुदेव के मालक दर्शन में अपना जीवन बिताया है संगत जी यह फर्वर में डुके डूबी हुई और गुरुदेव को ही अपना वैलेंटाइन मानती है हमारे गुरुजी तो प्यार का सागर है और उस सागर में हम सब को एक एक भूंद मिल जाए तो हम सब धन्य हो जाते हैं मेरा ये ससंग आप सबने पहले भी सुना है पर गुरुजी की आग्या से एक बार फिर आपके साथ शेयर करती हूं उन अन्मोल पलों को जो जी लेती हूं शाम का वक्त था और उस दिन वैडनेस डे था गुरुजी के पास तो जा नहीं सकती थी इसलिए सोचा चलो मंदिन में ही दिया जलाकर गुरुजी के पास जाकर बैठती हूं मैंने दिया जलाया अगरवत्ती जलाया और गुरुजी के सामने बैठके मैंने हाथ जोड़ कर जो भी दिल में था वो कह दिया और प्रात्ना की की गुरुजी आज वेलेंटाइन डे है और आप के पास मैं आज आ नहीं सकती इसलिए यहां बैठकर आपके वो याद कर रही हूं क्योंकि मेरे वेलेंटाइन तो आप ही है गुरुदेव मैं आपको इसे बहुत प्यार करती हूं जबसे आपको देखा है जाना है बस आपके सिवा कुछ नजर ही नहीं आता गुरुदेव आपके लिए एक गुलाब भी नहीं लाई मुझे माफ कीजिएगा पर आँखों से जो आपके प्यार में भरके जो आसुन पहते हैं उन्हें आपको समर्पित करती हूं स्विकार कीजिएगा और गुरुदेव एक छोटी सी तमन्ना है कि आप भी मुझे कुछ गिफ्ट दीजेगा इस तरह अपने वेलेंटाइन अपने गुरुदेव को अपने मन की भाव कहने कह दिए रात को जब सोई तो गुरुजी मेरे सपने में आये मुझे मालूम है वो सपना नहीं और मैंने देखा कि एंपाय स्ट्रेट में सारी संगत बैठी हुई है और मैं भी बैठी हूँ गुरुजी ने मुझे इशारे से अपने पास बुलाया अपने और अपने गले से गुलावों की माला उतार कर मेरे गले में डाल दी और दर्शन समाप्त हो गए मुझे आज भी याद है और भला भूल भी कैसे सकती हूँ पिंक रोजेस की माला थी जो नीचे से डार्क और उपर हलके पिंक कलर की थी आप ही बताए इतना सुन्दर गिफ्ट इतना अनमोल गिफ्ट पाकर कोई क्यों न फुला समाए या कहना तो बहुत कुछ चाहती पर शब्द नहीं मिल रहे इतना ही कहती हूँ हमें और जीने की चाहत न होती अगर तुम न होते अगर तुम न होते गुरुजी हमेशा हम सब पर अपनी क्रिपा बनाए रखें सब की पुकार सुने सब की फरियाद सुने संगर जी कोई भूल हूई हो तो हाथ जोड़ कर माफी चाहती हूँ स्रेश वासान अंकल और मल्टि लिंग्वल प्लेटफॉर्म का तही दिल से शुक्रिया आदा करती हूँ कि जीनों ने हमें इतने सुन्दर प्लेटफॉर्म दिया जहां हम आकर अपना सस्तंग अपने आपको सुनाते हैं और फुश्पिस्म समझते हैं गुरुजी को याद करके उनकी बाते करके धन्य हो जाते हैं इससे पहले कि मैं अपनी वानी को विराम दू ये चन्द लाइने गुरुजी के चन्नों में अर्पित करती हूँ दिलकश तेरा नक्षा है सूरत तेरी प्यारी है जिसने तुझे देखा है वो जान से वारी है क्या पेश करे तुमको क्या चीज हमारी है ये दिल भी तुम्हारा है और जा भी तुम्हारी है हम लाक भुरे ही सही कहलाते तो तेरे हैं एक नजरे करम कर दो क्या शान तुम्हारी है साए में तुम्हारे हैं, किस्मत ये हमारी है, हमें तुम्में छुपा लेना आर्जू ये हमारी है ये दिल एक मंदिर है, मन एक पुजारी है, इस दिल में जो रखी है, वो मूरत तुम्हारी है दिलकर्ष तेरा नक्षा है सूरत तेरी प्यारी है जिसने तुझे देखा है वह जान से वारी है तो मैं अपने सस्वंच को अपनी वानी को यहीं विराम देती हूं जैगुरुजी कि आपको जाने का जाने के लिए नहीं कह रही है अभी कुछ आपसे रिक्वेस्ट है कि गुरुजी महराज आपको तो तो मेरी मेरा गी है बोला करते से जी हां तो आड़ी को सुनाइए ना अंकल इतनी बात तो सुनाया लेकिन हां इतना प्यारा है यह मुझे बहुत मेरे दिल के इतने करीब है यह सत्संग कि मैं आपको बता नहीं सकती गुरुजी ने एक दिन सब चन्नों पे बैठी सेवा कर रही थी गुरुजी ने प्यार से मुझे कहा था तू मेरी मीरा मैंने तो अपने कानों पे विश्वासी नहीं किया कि मैंने क्या सुन लिया लेकिन गुरुजी केंदे हाँ हाँ तू मेरी मीरा मैंने कहा हाँ जोड कर कहा मुझे याद है गुरुदेव मीरा मीरा तो बहुत महान थी गुरुजी खिष्ण की दिवानी थी उसके जैसे बन पाना तो बहुत मुश्किल है लेकिन आपने कहा है कि तू मेरी मीरा तो मैं जरूर मीरा बनने की कोशिश करूंगी इस तरहां गुरूरूजी का वो शुए आज भी मेरे कानों में गुंस्ता है और मैं सच में तो कहती हूं कि मैं अपने आपको संधिये चली हूं कि कि मेरी दिल से यही तमन्ना है कि मैं अपने आप को μεरा बना सकूरा अज्oule को जो इतनी अच्छी आप कंवता हैं इतने मज़र कंवा र 99 आउच ओंक यह साँ गुर 이 की आशिरवाद hè और कुछ नहीं मुझे नहीं मालूम लेकिन हां जब गुरु जी के बारे में कुछ लिखती हूं तो अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है, कि हाँ आज मैं गुरु जी के चन्नों में ये फूल अर्पित करूँगी। जी, इसी के साथ ही आँटे एक बात और कहना जाता हूं, गुरु संकत की नौलज के लिए भी और वो ये था कि गुरु जी ने एक बार आपको कुछ शुनाने के लिए कहा था श्यायद। जी हाँ, काना गाने के लिए कहा था अंकरु आँटी आप खुद बताएं। जी, संकत जी एक बार मैं बैठी थी तो गुरु जी ने वहीं बैठे-बैठे कहा, चल मली आँटी, गाना गा। उन दिनों मैं गुरु जी के पास ज्यादा दिन नहीं हुए थे, तो मैं तो एकदम घबरा गई और शर्माब गई। आँटी. मैंने कहा, नहीं गुरु जी, मैं नहीं गा पाऊंगी peròू जी ने फिर कहा, जल गा। मैंने कहा नहीं गुरु जी नहीं। सचमुच इस बात का मुझे इतना दुख है, इतना दुख है, मैं जोड़कर मासर जुका कर गुरुजी से माफी मांगती हूं कि मैंने उनकी आग्या का पालन नहीं किया वो मुझे माफ करेंगे वो बक्ष देंगे मुझे अंटी आपर शरूप मेरे आप से रिक्वेस्स है कि आप जब भी संकत करती है तो अपने एक रहे जरूर जरूर कोशिश करूगी अंकल जी अंटी ओडियो रिनु आंटी जै गुरुजी बहुत बहुत शुक्राना गुरुजी एन्नी प्यारी संगत गुरुजी दी मेरा अज जी निहाल करता कोई शबद ही नी मेरे गले कि मैं थ्वान्नों किस तरा मतलब की शुक्राना करा एन्ना अच्छा सा संग थ्वड़ा सुनके सारी साड़ी मरेल्टी लिंगल परिवार सेवादार निहाल होए कैनले कोई शबद नहीं वाकि एक मीरा दी भक्ती और मीरा दा प्रेम छलक रिया सी कि अंकल जानतो बाद भी तुसी अपने परिवार नो किस तरह एक विश्वास नाल एक पक्ती नाल संभाल लिया और बेटे ने जो थाड़ नाल क्वेश्चन के तब तुसी जवाब दता कि कवराना गुरू जी है किना वड़ा विश्वास एक मीरा दी तरह ही विश्वास दिगा जो नाम गुरू जी ने फ़र्म दता मीरा वाकि बहुत अच्छा नाम है और जो तुसी कवर्टा सुनांदे हो गुरू जी दिया ओदे नाल सुनके जिना से नी हाल हो रहे हैं और वाकि जो गुरू जी ने उस दिन तुआ नो गाननो किया उन्हा दी लिल्ला सी कि गाननू भी किया और ना भी करवाई क्योंकि उन्हानू पता सीगा कि मेरी मीरा मेरे लई बहुत सारियां कभिता सुना के संगत जीनू जरूर तारेगी असी जो दो इस प्लेट फारम ते आके थो अन्हों सुन देयां पहले भी सुनिया थो अन्हों साड़ा बहुत मन खुश रिंदा सी फिर गुरु जी दे चरना चब्या जान देयां जाके मैं थो अन्हों एक छोटा जा अपना छोटा जा सरसंग सुना देयां अज मैं मतलब की जो वासन अंकल ने मतलब थो अन्हों किया मैं सोच रही सी गी मैं क्या गुरु जी मैं अन्हों सुना क्या दुमा की ए मीरा वाला सरसंग करन ए गाने वाला करन ते एक नम वासन अंकल ने ओ गल क्या थी ते गुरु जी ने उसी टाइम हजे मुच सोच रही है ते वासन अंकल ने ऐस सरसंग भी सुना था कुनाल एक अपने बड़े मंदर सेवा कर दे बहुत भीबा मुंड़ा हूँ एक दिन मिन्नों फोन आया मैं बड़ी रो रही सी मिन्नों किसी ने बहुत वड़ा तान्ना मार्या सिगा कि तेन्नों ता कोई नहीं पूछ दा मैं के गुरुजी नहीं वरी बुलाबला के ससंग कुनाल दा फोन आया के अंटी थोड़ा नाम की या मैं खिया अंटी तुसी प्लेटफॉर्म ते ससंग करोगे मैं किया हंजी पहले नहीं सी मिन्नों पता भी प्लेटफॉर्म की चीज है बड़े मंदर तो जो दो हुदा फोन आया बच्चे दा मैं नहीं निहाल होगी मेरी किनी देर ता को दिना मेरी गाल नहीं हुई ओ आंटी आंटी मैं क्या बेटे मैं खुशी दे नाल बोल नहीं प मैं कि 1990 में बाद सांटी सासंग फड़ा मतलब शुरू हो जाना कि सासंग करना तुसी गुरुजी दा मैं क्या ठीक है और देखो उस बच्चे ने मिन्नों पहली बारी पता चलिया कि जित्थे आपां सासंग करने हो एक प्लेटफॉर्म में और सारे अपां गड़ी दी खड की का जो बैठे उस सासंग कर रहे हूंदे याई और गुरु महराज कर रहे हूंदे खुद अपनी मेर करकि हो सारय तो सासंग सुनवां ने भी आपां इस civilization उन्हाल किता कि वासन अंकल ने जो इस प्लेट फार्म ते सानु बला के सारी संगत नो निहाल कर दे हैं उना दा बहुत बहुत शुक्राना लास्ट टाइम देखो वासन अंकल दी दुख जड़ा आया भी है गुरुजी दे नाल रहंदे हुए यह अपनी फर्ज तो नहीं परे हुए अपन पूरा फर्ज ने बारे ने उस दिन तो कोई भी ऐसा प्लेट फार्म निहां जो ससंग आया थे वासन अंकल ना आये हुए लास्ट टाइम बीनांटी होस्पिटल सी और एना ने होस्पिटल तो सड़ा सब दा तानवाद किता गुरुजी दे ससंग दा गुनगान किता और ओ आज भी ससंग करना चु गुंजदा है उना दा आज भी इरेन शुर्म आंटी तो बहुत तानवाद ओ आज भी करना चु गुंजदा है शबद सो गुरुजी उनानों लेन आये सिगे ताही उना ने अत्थोंदी होई ससंग करवाया अपना होस्पिटल तो जद की करवाया मुल्टि यंगल परिवार दातानवाद करवाया तो साथ संगत जी अज रश्मी अंटी था संग सुनके असी जो सारे निहाल होए ने अज मैं किसी और का अच्छा वासन अंकल एथे पूरा परिवार संग सुन रहा देखो गुरुजी दी संगत है नमी परिवार अच्छा तक बैठा हो एना था और थोड़ा जा दुख सिगा मैं के देखो गुरु महराज ने थे पर जया वासन अंकल ने किया मिनु जाओ अंटी तुसी बार निकल के संग करके आओ उन्हान पता सिगा मैं के वासन अंकल दुआरा गुरुजी ने कहाया और एपरिवार असनदा दुख्यव सीगा थे गुरु जी ने ना की की कल्यान करके कें पर जेया की कल्यां करना सिगा देखो ससं कीराहां अंटी दो ऐसाल संग सुनिया मेरा अंटी तःहे दिल से त्वड़ा तहन ऑड़ू बहुत बहुत तन्वआघ गुरू दा बहुत बहुत शुक्रान तो जाना उनी सो टू थाउजन्ट दी गाल है मेरे पैसे गिर गिया हुना दिना चाहँ ज्यादा पैसे नहीं हुंदे थी मेरे फादर ने कोई लोन लिया सी हो भी मिननू फड़ाता थे मेरे हजबंदी तन्खा मेरी तन्खा में एक पर्स चपाई होई से गी ते मैं नहीं को जाना सी जा आँ चैमिस्ट को कि मेरी प्रिंसिपल कहन लगी लियनू जा रही है ते मेरे मिस जा इंते मेरे को घ्ली रहा दे अपनी बीपी हाईम का फिख व्यां ड़िया मैं जदू हाई थे में दूआई मतल्व रठी मैं करें है क्यों यह मैं क्यों पता नहीं मैं तो पैस बना हिए कि चलो ठीक है मैं डोढתי ते जित्छी कुछ नहीं सी साखुष्या अज्चे सी घ्र ईच्चक्न लगी ते निच्छे मेरा पर्स पर्स कि आ आए परस बाच गया तुसी सारा दिन टिक्टा नू केंदेओ असी सुरे पंच जने गुडरी को दोडे यारा वजी गुरु जी सा नू बार मिल गे दे कि छलो अंदर बैठो गुर्जी साडिनल जी निचे बैठ के ते लिगे चली हो ए रंदिंगे तरे पैसे आ दी भी मैं न करां अद्धा केंटा उस बंदेनों लेट किता कार उत्ती खड़ी कराई तैनों पता हुझी रखके पुल गया सेगा जर तक तू नहीं आई देखो जया गुरुजी सो गुरुजी इक बंदा भी कंदे जुड़ गया परिवार्दा पूरे रिष्टेदार सब नाते जुड़ जो सुन रहे हैं जो सुना रहे हैं उन आंद्र वी तै दिल से शुक्राना जय गुरुजी वजैने और हर भी बूस ऑन्ती जाती तो खेला जाई है कि आप को जनम दिन पर पेरी खेर बनवाही थी आपको याद होगा अंकल याद है मुझे और आज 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 आपको पता है आज हम मेरी वेडिंग अनुवर्सरी है वाँ गुरु परिवाद के तरफ से अंटी अपरम पार है अंकल मैं कह नहीं सकती कि इतनी खुश हूं मैं कि आज के दिन उन्हों ने इसी ससंग करवाया मैं आप सब की बहुत-बहुत तहे दिल से शुक्र गुजारते अंटी गुरुजी महराज ने जो आपको खीर बनवाई थी वो जाते जाते मता जाजाए प्लीज जरूरंकल हम लोग जलंदर गए थे न्यू येर पे गुरुजी के पास तो उस दिन 31 को तो गुरुजी के पास तो फर्स्ट को मुझे वापस दिल्ली आना था लेकिन गुरुजी ने कहा अंटी कल भी मंदिर आई जाना नहीं आले दिल्ली मैंने कहा ठीक है गुरुजी और मैं और मेरी सिस्टर नेक्स दे भी गुरुजी के पास गाए रात को सब बैठे हुए थे लंगर करने के बाद स साथ-एट लोग थे हम लोग हमें रोक लिया फिर बस जब सारी संगर चली गई तो गुरुजी उठके अपने कमरे में गए तो हमें कहा कि तुम लोग भी आ जाओ और हम सब गुरुजी के पास जाके बैठ गए और गुरुजी अपने पलंग पे लेट गए मैं चुप-चा कहती हूं इन 10 सालों में मैंने सिवाए गुरुजी के चणों की सेवा के और कुछ ने किया मेरे लिए इतना यही इस जीवन पे लिए क्या हर जीवन के लिए बहुत बढ़ी बात है कि मुझे उनके चर्णों की सेवा मिली तो मैंने उनकी चर्णों की सेवा करने लगी सेवा करते करते फिर उनने अपने और पास बुलाया और हाथ दे दिये मैं उनके हाथों की सेवा करने लगी फिर गुरुजी ने आखे बंद कर ली मैं घड़ी की तरफ मेरा टाइम मैंने देखा तो एक गुरू जी आज मेरा जनम दिन है कि इतने थोड़ी दिर में अपनी आखेघ कोल ली तो मैंने हिम्मत करके कहा कि गुरू जी आज मेरा जनम दिन आहो मैंनु पता हैगा तेरे लिए तो यह भी खीर बना बन रहे गा मैं इतनी खुश होगी मैंने का गुरु जी आपका ये प्यार में कहां किस जोली में डालू जोली तो मेरी मैंने हर समय भरी हुई है हर समय भरी हुई है बस उनको नोने मुझे प्यार से न अपने पलंग के पास ही पड़ी थी एक बहुत सुंदर घड़ी है penguin उसके अंदर है और जो पैंग्विन घूमते रहते हैं और टाइम का पता चलता है तो मुझे वह घड़ी उठा के गुरुजी ने एला है तेरी गिफ्ट मैं तो धन्य हो गई इतनी खुश इतनी खुश सारी जिन्दगी में वह गिफ्ट मेरे लिए सबसे बड़ा गिफ्ट है जो ग काटोरिया भर भर के ना स्टील की बड़ी बड़ी काटोरिया भर भर की खीर लेकि आए पिंग कलर की खीर थी और हम सब खाके सच्पुच धन्य हो गए और गुरुजी को कितना शुक्राना किया कि मैं बता नहीं सकती और यह वह पल दुबारा तो जिन्दगी में नहीं जाते हैं बेशक आप धन्य है आंटी गुरुजी की आपको गुरुजी ने आपको ब्लैसंगत वला हुआ अपने मुह से क्या ब्लैसंगत हो गुरुजी का मुझ पर बहुत बड़ा ऐसान है कि मैं मुझे इस काबिल समझा मैं इस काबिल हूँ तो नहीं लेकिन हा करती हूँ वैसा के बढने की अति सुंदर की तरफ से आंटी बहुत बहुत प्रणाम आपको आपने समय देने के लिए और आने वाले महीनों में आंटी एक बार फिर आपको गुरुजी महाराज की तरफ से अमन्तित किया जाएगा कि लिए हम मैं आप सब से रिक्वेस्ट क कि हम सब मिलकर गुरुजी महाराज से आगे लेते हैं